असकार दोस्तों दोस्तों स्वागत वगर फिर से आपके अपने यूटूब चैनल एनपी गुरूप में तो दोस्तों जेवर एरपोर्ट की एक और लेटेस्ट कवर आई है दोस्तों और वहां के जो गाओं के जो किसान हैं जिनकी जमीन जेवर एरपोर्ट में गई थी उनके गाउं दोस्तों बसाए जा रहे हैं और उनको अलग दूसरी के सिप्ट किया जा रहा है और देखिए सबसे बड़ी खासवात इसमें यह है कि जो उनके गाउं के नाम थे पहले वाले वही उनके गाउं के नाम मिलेंगे और वही उनके आसपड़ोस भी मिलेंगे कुछ भी चेंजिंग नहीं है सिर्फ जगे बदली है दोस्तों बागी गाउं और आसपड़ोस भी रहेगा तो इसकी और भी जानकर ले ले लेते हैं तो देखते हैं इस बीडियो को तो जैसा कि आप आप देख सकते हैं लिखा हुआ है जेवर एरपोर्ट छे गाउं के किसान बसेंगे नई जगे लेकिन गाउं का नाम वही आसपड़ोस भी वही पुराना ही होगा तो इसकी और भी जनकर ले ले लेते हैं तो देखते हैं इस बीडियो जेवर एरपोर्ट परियुजना में जमीन आने की बज़े से जेवर वांगर में वसाई जाने वाले छे गाउं के 3627 किसान परिवारों के सिर्फ घर ही बदलेंगे लोगों के पड़ोसी और गाउं के नाम वही रहेंगे देखिए दोस्तों कितनी अच्छी जानकारी है कि जो 6 गाउन के जो किसान के परिवार हैं 3627 उनके सिर्फ घरी बदलेंगे बाकि लोगों की पड़ोसी और गाउं के नाम वही रहेंगे अथर्टी करीब 250 करोड रुपिये से जेवर वांगर में विस्तापित होने वाले परिवारों के लिए एक टाउन से बिक्सित करने जा रही है इसमें 7 पॉकेट होंगे हर एक पॉकेट का नाम उसमें बसने वाले किसानों के नाम के नाम पर होगा यहीं नहीं गाओं में उनके घरों के पास जो मंदर मस्जित या अन्य सार्वजिन की स्थान था ओथर्टी वो भी नई जगे पर वनवागर देगी देखे दोस्तो कितने अच्छी जानकारी है कि जो उनके आसपडोज जो भी थे घर मकान जैसे थे मंदर मस्जित जो भी थी वाँ पर जो भी स्थान थे उनको ऐसे ही बनवागर के ऑथर्टी दे रही है उनको किसानों को जेवर भांगर में किसान परिवारों को सिप्ट करने के लिए साथ पॉकट डबलप किये जाएंगे इसके लिए करीब आदा दर्जन विकास कारों के टेंडर जारी किये जा चुके हैं जो काम बच्चे हैं उनके भी टेंडर जल्दी जारी करवा कर एजन्सी चेंड किया जाएगा कोसिस यही है कि मौके पर विकास कारे जल्द पूरा किया जाए अरणविर सिंग CEO यमना ओथर्टी देखे दोस्तों कितने अच्छी जान कर रही है कि उनका जो भी टेंडर था वो जल्दी फटाफट से किया जाए और उनको जल्दी सिप्ट कर दिया जाएगा ओधर्टी के अधकारियों ने बताए कि गाउं में जो जिसका पड़ोसी है उसी हिसाब से जेवर वांगर के पॉकिट में पिलोट दिया जाएगा साथ ही समाज और वसावट के दूसरे पहलियों पर भी गौर किया जाएगा अगर घर मंदर के पास में है तो मंदर के पास में पिलोट मिलेगा इसी तरह अगर मस्जिद के पास में किसी का घर है तो उसे मस्जिद के पास का प्लॉट मिलेगा हाँ अगर किसान परिवार को दिये जा रहे प्लॉट पर कोई आपती है या निजी समझ से है तो ओतर्टी विकल्प भी देगी तो देखी दोस्तों कितनी अच्छी जानकारी है कि जहां जिसका घर है जैसे है उसी तरह उसको घर दिया जाएगा और उसके आसपरोस पर जो भी चीज रह रही होगी वो ही उसको मिलेगी मंदर के पास अगर है तो मंदर के पास मिलेगा मस्ज़ित के पास है तो मंदर के पास मिलेगा और तर्टी प्लोट डबलब करने के साथ में उनमें हाई टेक टाउनसिव वाली सुबिदावी पहुँचाएगी प्रात्मिक बिध्याले अस्पताल केमुनिटी सेंटर वा अन्य सामदै की स्थालों को इस्थालों का भी निर्माण करवाया जाएगा पॉकेट बिक्सित करने के लिए अथर्टी ने कुछ दिन में ही करीब आदा दर्जन योजनाओं के टेंडर जारी कर दिये हैं वागी के बची के काम के टेंडर भी अधर्टी जल्दी जारी करेगी जो टेंडर जारी किये गए हैं वह सीवर पानी की लाएन सड़कवा अन्य प्रात्मिक बिकास कार्यों के हैं तो देखें यहाँ पर उनको प्रात्मिक बिद्धाले, अस्पताल, क्युम्निक सेंटर, सामुदाय के सारे निर्वान करवाई जा रहे हैं और इनको सब चीच के सुबदा दी जाएगी जानकारी के मताबिक जेवर वांगर में बिक्सित किये जाने वाले पॉकिट में छे गाओं के परिवार सिप्ट किये जाएंगे इनमें नगला गडेसी, रोही, पारोही, किसोरपुर, नगला चीतर, नगला सरीब, दयानतपुर खेड़ा इनमें सबसे ज़्याद संक्या रोही गाओं के किसान परिवारों की है, इसी तरह अन्य गाओं के भी परिवार है अब यह ओतर्टी की तैयारी के मताबिक एक पॉकिट में एक गाओं के किसान को पिलोट दिया जाएगा फिर अगर रोही गाओं के परिवार pocket एक सिप्ट में सिप्ट होते हैं तो उसका नाम pocket एक रोही होगा इसी तरह गाओं का नाम हर एक परिवार के साथ जोड़ेगा तो दोस्तो यह जानका रही थी जेवर एरपोर्ट की कि उनके अलग लग नाम दिये जाएंगे दोस्तों यह जानकारी ते नई जेबर एरपोर्ट की और उनके वहां के जो आसपास के किसान वाई हैं उनके लिए बहुत अच्छी ख़बर दिये तो दोस्तों आसा करता हूं कि आपको यह जानकर अच्छी लगे होगी तो आप इसक ज्यादा ज्यादा सेयर करिए और हमारी इस वीडियो को लाइक करिए बन्नावाद दोस्तों